नमस्का दोस्तों तो कैसे आप लोग तो पिछले दिन Qualcomm ने एक बिल्कुल नया प्रोसेसर लांच कर दिया जिसका नाम है Qualcomm Snapdragon 690 और कुछ लिख्ट रिमर्स के उनुसार यह पता चले रहे कि यह बला प्रोसेसर आएगा Redmi Note 10 सीरीज में वैसे यह जो प्रोसेसर यह बहुत ही प्रोसेसर है और सबसे चीपेस्ट 5G प्रोसेसर है और इसके साथ मैंने अल्रेड़ी Snapdragon 720G और Snapdragon 675 का डारेट कंपरिशन किया है आई बटमनों से देख सकते है इस वीडियो में मैं करूंगा Snapdragon 690 के साथ Snapdragon 730G का कंपरिशन और यह मैं आपको दिखा हूंगा कि दोनों प्रोसेसर में से कौन से सबसे बहतर है और क्यूं सबसे बहतर है तो चले शुरू करते अच का वीडियो भी ना कोई वीडियो शुरू करने से पहले आगर आप गज़ोल चल पर नहें और ऐसे वीड Snapdragon 690 लांच हुआ है 2020 Q2 पे और Snapdragon 730G लांच हुआ था 2019 Q2 मतब एक्जेक्ली एक साल पहले Snapdragon 730G लांच हुआ था दोनों ही प्रोसेसर 64-bit Octa-Code प्रोसेसर है अगा दोनों प्रोसेसर के CPU आर्किटेक्चर के बार में बात करे तो दोनों ही एक्जेक्ली सेम 8 टैनोमीटर आर्किटेक्चर पे बाना है अगा दोनों के core configuration के बार में बात करे तो Snapdragon 690 पे दो हाइ पार्प्रोमेंस कोटेक्स A77 कोरे जिसका स्पीड है 2.0 GHz 6 लो पार्प्रोमेंस कोटेक्स A55 कोरे जिसका स्पीड है 1.7 GHz यहां पर मैं आपको एक चीज मेंशन करना चाहूंगा कुछ बहाती पॉकुलर वेबसाइट है जहां पर लिखा है Qualcomm Snapdragon 690 का जो लो पार्प्रोमेंस कोर बोदर असल कोटेक्स A56 है जो कि बिलकुल गलत बात है क्योंकि अगर आप Google पे सर्च करेंगे कोटेक्स A56 नाम से ऐसा कोई भी प्रोसेसर को रेवेलेवल नहीं है इसलिए अगर आप कुछ ऐसा वेबसाइट में देख रहे है जहां पर लिखा है कोटेक्स A56 वो टोटल ही गलत है अगर दोनों प्रोसेसर के प्रोसेसर कोर की बात करें तो स्नैप्डागों 690 का प्रोसेसर कोर का नामे क्रायो 560 और स्नैप्डागों 730G का प्रोसेसर कोरने में क्रायो 470 अगर दोनों के रैम सपोर्ट की बात करें तो स्नैप्डागों 690 का 730G, दोनों में हमें dual channel LPDDR4X RAM दीखता है, लेकि Snapdragon 690 में जो maximum RAM speed 2133MHz और Snapdragon 730G में जो RAM speed 1866MHz, अगर camera support की बात करें, तो दोनी प्रोसेसर में single camera में हमें मिलता है 192MP तक का support और अगर dual camera की बात करें, तो Snapdragon 690 में हमें मिलता है 16MP 16MP का support और Snapdragon 730G में हमें मिलता है 22MP 22MP का support अगर video capture की बात करें, तो Snapdragon 690 में हमें मिलता है 4K HDR quality में video recording, 720p video हम 240fps में record कर सकते हैं और अगर Snapdragon 730G की बात करें, तो इसमें भी हम 4K quality में video record कर सकेंगे, लेकिन इसका quality HDR quality नहीं होगा और इसमें 720p video 960fps में record कर सकते हैं और अगर दोनों के image sensor की बात करें, मतब ISP की बात करें, तो Snapdragon 690 में यूज हो हाए Spectra 355L, और Snapdragon 730G में यूज हो हाए Spectra 350 पैसे यहां पर मैं आपको एक चीज कहा दू, यह जो Snapdragon 690 का image sensing processor बेटर जेनर शाने, इसका मतला जब एक processor का image sensing processor तोरसा upgraded होता है, इसका मतला फोटो खीचन के बाद उसका जो overall color reproduction बहु बेटर होता है, overall processing speed बहु भी बेटर होता है, और अगर हम दोनों processor के display support की बात करें, तो Snapdragon 690, full HD plus quality में 120Hz और quad HD quality में 60Hz refresh rate सपोर्ट करता है, और अगर Snapdragon 730 की बात करें, तो इसमें maximum display support बहु है, quad HD plus, और full HD plus quality में 120Hz तक का refresh rate सपोर्ट करेंगा, लेकिन दोनों में एक छोटा सा difference है, कि Snapdragon 690 में HDR10 plus का support है, येकि Snapdragon 730G में बस HDR10 का ही support है, और अगर network support की बात करें, तो यहां पस सबसे ज्यादा difference है, Snapdragon 690 में X51 5G मोडे में, Snapdragon 730G में X15 LTE मादा 4G मोडे में, Snapdragon 690 में 4G में download speed बहु है 1.2 Gbps, और 4G में upload speed बहु है 210 Mbps, और Snapdragon 730G में 4G में download speed बहु है 800 Mbps, और 4G में upload speed बहु है 150 Mbps, और अगर मैं second slide में दिखाओ, तो Snapdragon 690 का 5G में download speed बहु है 2.5 Gbps, और 5G में upload speed बहु है 660 Mbps, और इसमें हमें Bluetooth 5.1 का support मिलता है, और obviously Snapdragon 730G तो कोई 5G processor नहीं है, और इसमें Bluetooth support बहु है 5.0, और अगर मैं इसके 30 स्लाइट को दिखाओ, दोनोई processor Wi-Fi 6, रेडी चीप है, Snapdragon 690 में नेविक का support मिलता है, 730G में नेविक का support नहीं मिलता, और दोनोई जो processor बोधरसल triband Wi-Fi support करता है, अगर दोनोई processor के graphics card support की बाद करें, तो Snapdragon 690 में यूज हो है, Adreno 619L जो की बिल्कुल नया graphics card काड़े, और Snapdragon 780G में Adreno 618 यूज हो है, और अगर AI मतलब artificial intelligence chip की बाद में बाद करें, तो Snapdragon 690 का AI chip का नाम है Hexagon 692, और Snapdragon 780G का AI chip बोई Hexagon 688, मतलब obviously, ये Snapdragon 780G से तो बेठर ही है, और आगर दोनोई processor के Antutu score की बाद में बाद करें, देखिए, यहां पर Antutu score के बाद में तो आभी तक कोई information नहीं, लेकिन हम थोड़ा सा guess कर सकते, Snapdragon 780G का जो Antutu version 8 में स्कोर है बोई 2,80,000 के आसपास, क्योंके Antutu score mainly depend करता है एक प्रोसेसर के CPU डिपर्मेंट और GPU डिपर्मेंट को, और क्योंके Snapdragon 690 एस CPU और GPU दोनों ही माबले में Snapdragon 730G से भेटारे, तो यहां पर हम ऐसा जरूर उमीद कर सकते कि Snapdragon 690 का Antutu score 3,20,000 के ज्यादा, बन्दब आसपास तो जरूर होगा, और अगर Geekman score की बाद करें, तो Snapdragon 730G का single core में score है 547, और multi core में score है 1696, और यहां पर Snapdragon 690 का single core में score होगा 600 से थोड़ा ज़्यादा, और multi core में score है 1700 से थोड़ा ज़्यादा, तो आप बढ़ी इस वीडियो के conclusion की, आपने पूरे वीडियो में देख लिया, तो जो मेन सवाल किया Snapdragon 690, Snapdragon 730G को बीट कर पाता या फिने, अगर मैं आपको इस वीडियो को थोड़ा सा समरी करके दिखाओ, तो आप इस में देख सकते, Snapdragon 790, Snapdragon 730G से टोटल 10 मामले में बेटारे, जैसे कि बेटर CPU core, बेटर RAM speed, बेटर वीडियो काप्चर क्वालिटी, बजेट रेंज में 120Hz refresh rate support, बेटर डिस्पले क्वालिटी, जैसे कि AGDR 10 Plus का सपोर्ट, बजेट में 5G का सपोर्ट, बेटर नेट्वर्क सपोर्ट, जैसे कि Bluetooth 5.1 और निविक का सपोर्ट, बेटर इमेज सेंसिंग प्रोसेसर, बेटर ग्राफिक्स कार्ड और बेटर AI चिप, ए टोटल 10 मामले में, Snapdragon 690, Snapdragon 730G से आगे, तो इसे हम एई चिस कह सकते, Snapdragon 690, Snapdragon 730G से अब्यस्ली आगे, तो आज के वीडियो ही तक उमिदे, स्नाप्ड्रापन 690 के साथ, Snapdragon 730G के एक कॉंपरेशन आपको पसंद होगा, वैसे फ्यूचर में, आप Snapdragon 690 के साथ, और कौन-कौन से प्रोसेसर के कॉंपरेशन देखना चाहते, मुझे निशे कमेंशने के में बताना में उसके वार वीडियो ज़रूर बनाऊंगा, तो मिलते अगले वीडियो में तर तक, stay tuned and always remember, think positive, be positive, thank you.